हेलो फ्रेंड्स मैं मैं मेज कुमार आप देख रहे हैं आई सीने जोटीप चैनल दोस्तों आज की वीडियो में हम एप्सन प्रिंटर को अन्बोक्सिंग करके दिखाएंगे और इसे किस तरह से सेटिंग किया जाता है इसका इंस्टोलेशन कैसे किया जाता है इसका प्रिंट सारा काम कर सकते हैं अपर दिखें प्रिंट कर सकते हैं कोपी स्केन कर सकते हैं फोटो कोपी कर सकते हैं रियल इंपूट यह सभी आपको यहां पर मिल जाएगा यहां पर आप देख सकते हैं कलर प्रिंटिंग भी कर सकते हैं बेलेकर वाइट भी प्रिंट कर सकते हैं इस प् डबे का अंदर मिल जाएगा चलिए हम आपको डबे को ओपेन करके दिखा देंगे कि डबे का अंदर क्या क्या चीज आपको मिलता है अगर आप इसे लेना चाहते हैं तो इसका लिंक आपको वीडियो का डिस्क्रेप्शन में दे देंगे वहाँ से आप डायरेक्ट इसे खरीद सकते हैं तो देखिए पेकेट को हमने ओपेन कर दिये हैं आप पर देखिए आपको ड्राइबर सीडी मिल जाता है यह सीडी को आपको अपने कम्पीटर लेप्टोप में इंस्टोल करना होगा क्योंकि यह सोब्टेर है यह प्रिंटर का तो इसे इंस्टोल करेंगे तो ही आपको यह प्रिंटर काम करेगा प्रिंट करेगा इसके साथ कुछ और document भी आपको मिल जाता है यहाँ पर देखिए आपको warranty card भी रहता है और साथ में एक यहाँ पर देखिए introduction दिया हुआ है जो paper में आप पढ़ सकते हैं इसे अच्छी तरह से इसमें साप साप दिया हुआ है किस तरह से आप इसे installation करेंगे किस तरह से आपको चीज आपको मिल जागा लेकिन हम आपको सामने करके दिखाएंगे किस तरह से print होता है कैसे काम होता है ता आप वीडियो के skip नहीं करेंगे पूरा देखेंगे तो ही आपको समझ में आएगा तो चलिए आपको दिखाते हैं प्रिंटर में और क्या-क्या सामान निकलता है और इसका इंक को कैसे install करना प्रिंटर में जो इंक आता है तो कैसे install करेंगे वो भी चीज आपको इसी वीडियो में देखने को मिलेगा पूरा चीज आप सही से देखेंगे प्रेंड्स जैसे की आप देख पाए हैं इस डबे में यह कलर इंक मिल जाएगा यहां पर देखे बलेकिन वाइट इंक है और तीन डबा आपको कलर इंक मिलेगा तो इसे भी आपको प्रिंटर में इंस्टॉल करना होगा तो चलिए देखते हैं डबे में और क्या क्या चीज म जो आपको printer से आपको computer में connect करना ही से तो ही आप computer का चीज को printer प्रिंट कर पाएंगे उसके बाद computer का जो power cable भी होना चाहिए देख लेते हैं कहाँ पर यह है इसका power cable तो देखिए यहाँ पर kone पर आपको मेल जाता है power cable तो power cable से आप क्या काम करेंगे तो इसे आप printer में लगा देना है और printer में line supply इसी से होगा तो जब भी आप power cable उज़ करेंगे तो आप printer में यूज करेंगे इसे आप कम्पीटर में नहीं यूज करना है उसके बाद देखिए यहाँ पर और देखते हैं क्या चीज़ मिलता है, चलिए हाँ पर कुछ चीज़ नहीं है, तो इसे डबबे को हम बाहर साइट कर देते हैं और यहां से प्रिंटर को हम निकाल लेते हैं, प्रिंटर में देखिए चारो तरफ से इसका सुरक्षा के लिए प्लास्टिक लगा हुआ है और टेप भी चिपकाया गया है जैसे कि आप यहां पर इसक्रीन पर देख पाएंगे यह प्लास्टिक के अंदर है और इसका जो टेप है चार तरफ चिपकाया गया चलिए यहां पर बाहर निकाल के आपको दिखाते हैं सामने से यहाँ पर देखिए चारत तरब टेप लगा हुआ है तो टेप को हम आची तरह से निकालेंगे तो चलिए हम टेप को कैसे कैसे निकालने आप वीडियो पूरा देखेंगे यहां पर बहुत सारा Sticker है, सभी को एककर करे हम हटा रहे हैं तो आपको इसी तरह से Sticker सबको हटा देना है तो देखें, कुछ time यहां पर लगेगा आपको Sticker हटाने में इसके बाद पूरी तरह सी Sticker हट जाएगा तो आपको यह finishing बहुत ही बढ़िया दिखाए देगा तो देखिए इसका look बहुत अच्छा लगएगा आपको देखने में अब यहाँ पर आपको side में मिलेगा ink का box जहाँ पर आप ink को install करेंगे तो देखिए यहाँ पर इस box का धकन को open करेंगे इस तरह से तो यहाँ पर दिखिए चार बोतल जो डबास निकला है इंक उसे यही पर डालना पड़ता है सभी का यहाँ पर level भी आपको देखना पड़ेगा सभी का यहाँ पर नाम लिखा हुआ बिलेक का बिलेक है color का सभी का नाम color code दिया हुआ है चलिए आपको इंक में भी वो color code आप देख सकेंगे तो चलिए इंक को open कर लेते हैं किस तरह से इंक को open करना है यह भी आप देख ले अब यहाँ पर देखिए चार बोतल इंक सामने रखा हुआ है इसे हम पर इंस्टोल करेंगे तो सबसे पर आप black ink install करेंगे तहाँ पर देखिए आपको black ink सबसे किनारे B के लिखा हुआ है यहाँ पर आप पड़ सकते हैं B के लिखा हुआ उसी तरह से यहाँ पर black ink में B के लिखा हुआ है तो आप इसे match कर लेंगे code अब ink box open करते हैं और यहाँ पर जो ink है उसका धकन हम open करेंगे इस तरह से आप धकन को open कर लेंगे तो देखिए यहाँ पर open हो रहा है उसके बाद इसे आपको यहाँ पर खपा देना है जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं जगा बना हुआ है जिस तरह से यहाँ पर जगा बना हुआ है उसी के हिसाब से इसे आपको खपा देना है खपाने के बाद आप देखेंगे तो नीचे यहाँ पर आपका ink का label यह बढ़ने लगेगा चलिए आपको दिखा देते हैं तो यहां नीचे आप देखेंगे तो आपको दिखाए देगा को जो इंक है यह धीरे-धीरे यह फूल हो रहा है यह इंक का जो टंकी है यह फूल हो रहा है तो कुछ देर में यह पूरा फूल हो जाएगा उसके बाद यह इंक का बोतल को हम side कर देंगे और दुसरा इंक इसमें हम refill करेंगे तो देखिए फूल हो गिया है अब बोतल भी अगर खाली हो जाता है तो हम इसे हटा देंगे तो देख रहें इसी तरह से सभी इंक को एकह करके इहां पर जो इंक का बॉक्स है इंक का टंकी है, इसमें सभी बॉतल इंक को भरेंगे, तो आपको color code देख लेंगे, जो भी इंक आपको डालना है, उस color code को मिला लेंगे, उसी का अनुसार आपको यहां पर इंक डालना है, तो चलिए इसे side में रख देते हैं, अब दुसरा इंक हम आपको open करते हैं, उसे डा दालेंगे तो इसमें वाई लिखा हुआ है और इसमें भी वाई लिखा हुआ है तो चलिए इसे हम यहाँ पर डालते हैं तो दोस्तों इसी तरह से आपको सभी इंग को यहाँ पर डाल देना है यहाँ पर देखिए सभी इंग को आप कलर कोड देखके डालते जाएंगे सभी इंग आप देख सकते हैं सभी अलग-अलग कलर का बोतल है और आप कोड मिला के यहाँ पर डालेंगे तो कुछ टाइम लगता है इसमें अब देखिए प्रिंटर में इंक इंस्टोल हो गया है अब इसका धकन को हम धक देते हैं उसके बाद चलिए आपको दिखाते हैं किस तरह से इसे प्रिंट करना है प्रिंट्स उसके बाद हम प्रिंटर में प्रिंटर में पावर केबल और वेस्बी केबल है दोनों को कनेक्ट कर देंगे पेपर इंसेट करने के लिए आपको पीछे साइड मिलेगा प्रिंटर के पीछे आप देखेंगे तिस तरह से आपको दिखाये देगा यहाँ पर आप पेपर को एफ होर साइज है तो इसे बड़ा कर लेंगे और एफ होर पेपर डाल सकते हैं छोटा पेपर होगा ता आप इसे साइज अच्छी तरह सेट कर लेंगे अब देखिए हम एक काटून का टुकड़ा लेते हैं और उसे हम कलर प्रिंट करके और बलेक और वाइट प्रिंट करके आपको दिखाएंगे तो उससे पहले आपको कुछ सेटिंग करना होगा अगर फर्स्ट बार अगर आप प्रिंट यूज कर रहे हैं प्रिंटर ता आपको इंस्टोल करने के लिए पार ओन करना होगा उसके बाद दिखिए आपका ये लाइट बिलिंग करेगा और जो इंक का लाइट है वो भी बिलिंग करने लगे उसके बगल वाले बटन को आपको प्रेस करके रखना है 5 सेकेंड या 10 सेकेंड तक आप प्रेस करके से रखेंगे उसके बाद आपको प्रेस करना छोड़ देना है छोड़ देने के बाद आपको कुछ देर वेट करना है जब तक ये पावर बटन का जो गिरिन लाइट है बिलिंग कर रहा वो जब तक इस्टोप नहीं हो जाता है जब तक बिलिंग करना छोड़ नहीं देता है तब तक आप इसे printer में कुछ काम नहीं करेंगे तब तक इसे छोड़ देंगे इसमें कुछ देर लगता है जो आप printer में जितने भी ink डाले हैं वो सभी अपने जगा में setting हो जाता है अपने आप adjust कर लिया जाता है तो आपको शुरू time में कुछ वक्त लगता है उसके बाद प्रिंट करेंगे कुछ देर तो आपको जो power button जो blink कर रहा है हरा color का वो stop हो जाएगा रुक जाएगा उसके बाद आप प्रिंट कर सकते हैं चलिए आपको देखेंगे कुछ देर बाद तो यह रुक जाता है तो देखिए दोस्तों इस तरह से आपको जो power button है वो बिलिंग अभी कर रहा है और इंक ओला जो yellow button था वो अभी रुक गया है अब देखिए आपर power का button बिलिंग करना छोड़ दिया है यानि कि आप प्रिंट करने के लिए तयार है तो यहां पर देखिए color print करने के लिए इस प्रेस करेंगे आप black and white के लिए इस बटन को तो color print करते हैं आपर प्रेस करते हैं तो देखिए हाँ पर paper अंदर की ओर आ रहा है अब यहां से बाहर निकल जाएगा प्रिंट होके उसके बाद दिखिए हम इसी paper को आपको दिखाएंगे black and white प्रेंट करके दिखिए आप देख सकते हैं यह प्रेंट हो चुका है color printing अब इसे हम black and white प्रेंट करके आपको दिखाने जा रहे हैं तो black and white के लिए आपको इस बटन को प्रेस करना है तो देखिए दोस्तों इस तरह से आप प्रेंट निकाल सकते हैं black and white color तो देखिए black and white प्रेंट हो गया है प्रेंट इस तरह से आप प्रेंट कर सकते हैं color या black and white अगर यह printer आपको पास नहीं इसे लेना चाहते हैं तो इसका link आपको वीडियो का description में मिल जाएगा और आप इसे ले सकते हैं और आप इसी तरह से इसका installation कारेंट पूरा कर सकते हैं दोस्तों अगरे वीडियो आपको अच्छा लगा है तो इसे लाइक करें शेयर करें और इसे वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करकर रखें तो हम मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक लिए जैहन बंदे मातरम